आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, so हमारा क्वेश्चन है classify each of the following as acute, obtuse और right angle. तो हमें बताना है कि ये, ये जो एंगल है 35 डिग्री, ये एक्यूट एंगल है, obtuse एंगल है या फिर right angle है। तो चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि सबसे पहले एक्यूट एंगल, obtuse एंगल और right angle क्या होता है। तो एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल ये क्या होता है कि ये less than, less than 90 degree होता है, यानी कि कोई भी एंगल जो 90 डिग्री से छोटा हो उसको हम एक्यूट एंगल कहते हैं। सेकेंड नंबर है obtuse एंगल। तो obtuse एंगल ये होता है कि greater than, greater than 90 degree but less than, less than 180 degree, यानी कि कोई भी एंगल जो 90 डिग्री से बड़ा हो और 180 डिग्री से छोटा हो उसको हम obtuse एंगल कहते हैं। एंड थर्ड नंबर क्या है, right angle. Right angle तो ये क्या होता है, ये होता है एग्जैक्टली 90 डिग्री, एग्जैक्टली 90 डिग्री, यानी कि ये 90 डिग्री के इक्वल होता है, तो उसको हम right angle कहते हैं। सो, हमारे यहाँ पे एंगल देखेंगे तो क्या है, 35 डिग्री है, तो 35 डिग्री हमारे क्या होता है, 90 डिग्री से छोटा है, यानी कि लेस देन 90 डिग्री, तो ये क्या हो जाएगा, 35 डिग्री इज एक्यूट एंगल। तो ये हमारा क्या हो जाएगा कि ये हमारा एक्यूट एंगल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।